महापर्व छट पूजा के औसर पर राची के कांके रोड में रिलैंस प्रेस के द्वारा सैंड आर्ट बनाया गया है। इसमें सुर्व भगवान का परतीमा बनाया गया है। यह उरिसा के एक कलकार धिरेंद्र पांडा ने बनाया है। उन्होंने कहा कि हम हर एक वर्ष परतीमा बनाने के लिए कहीं न कहीं जाते हैं। पिछली बार पटना गये थे और इस बार राची में आये हैं। उन्होंने आगे कहा कि हम हर एक परकार के परतीमा बनाते हैं। और बिहार जार्खन में छट महापर्व धूमधाम से मनाया जाता है, इस वज़ा से इस बार राची में हमें बुलाया गया है, और कैसे बनाते हैं, कैसे इसकी देख रेख की जाती है, इन्होंने खुद बताया, सुनिये। के टाइट करना पड़ता है, फिर बाद में ग्रोईंग के मुताबक उसको कार्विंग करना पड़ता है, फिनिशिंग। कहां से आपने सीख हैं? उडिसा, उडिसा से आप सीख हैं? जी, जी. इसमें मतलब एक बार बनाने के बाद इसको देख देख भी किया जाता है, कैसे क्या किया जाता है, बताये गत्तों. इदो तो छोट फेमोस है, शूर्यो भगवान का पुजा होता है, कार्टीक महीने में. अबले बार मेंने पाट ना में किया था और शूर्यो भगवान का दिमांग से ले लेता हैं, ड्रोईंग। पहले तो ये काम करने के लिए ड्रोइंग दिमाग में होना चाहिए और क्या-क्या आयूद है और क्या-क्या सब सुजो भगवान जो रोथ साथ घुड़े हैं और असारत ही है उसको ड्रोइंग के मुताबक पहले उफ़र से कार्भिंग करके नीचे आते हैं इसको बेख रेक के लिए इसमें पानी डालते रहना पड़ता है और क्या आता है उसको कार्भिंग करने के टाइम सुखा होगा तो निकाल जाता है इसलिए पानी डालके टाइट करना पड़ता है गिला होने के बार वो थोड़ा स्प्रे कर देते हैं टाइट कितना दिन चलता सब जेसे भी आप हमको बालू स्टोन कार्विंग करते हैं, स्टोन मुर्तियों लोग, गणपति के लिए बाल गणपति के लिए नेशनाल लवार मिलाता है, उडिसा में, बहुत मंदिर में हम मुर्ति बनाते हैं, कभी-कभी ये प्रोग्राम आता है, शांडाट के लिए कोई फेस्टिवाल होता है, वो बूलाते हैं, दस-पंदर दिन पहले, हम टाइम निकल के आ जाते हैं, क्योंकि इसमें शांडाट के लिए बहुत, सब बहुत खुशी होते हैं देखने के लिए, क्या आपका नाम है? धिरेंदरनात पंडा, धिरेंदरनात पंडा, उडिसा मर्भ अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले